Hey guys, welcome. Operating system की सीरीज़ में आज का हमारा टॉपिक है round robin CPU scheduling algorithm. So question में हमारे पास प्रोसेस की आईडी जो है वो दी हुई है, उसके अराइवल टाइम और उसकी बर्स्ट टाइम जो है गिवन है, और हम लोगों को फाइंड आउट करना है average waiting time and average turn around time को। Okay, so round robin algorithm क्या है? ये एक सीपीयू का शेड्यूलिंग algorithm है जिसमें हमारे पास क्राइटेरिया होता है टाइम क्वांटम एंड उसकी मोड होती है प्रिएम्पशन और प्रिएम्प्टिव जो भी बोल सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ ना, प्रिएम्पशन का मतलब हुआ जब हमारे पास प्रोसेस जो है रेडी रेडी क्यू में होते हैं तो रेडी क्यू से प्रोसेस रनिंग स्टेट में जाते हैं। तो रनिंग स्टेट में यानी कि सीपीयू जो है रनिंग स्टेट में प्रोसेस को पूरा एग्जीक्यूट नहीं करेगा, वो एक पर्टिकुलर टाइम क्वांटम तक ही प्रोसेस को एग्जीक्यूट करेगा, फिर वो वापस से प्रोसेस जो है रेडी क्यू में वापस चला जाएगा। सी यहाँ पे जैसे कि हमने प्रोसेस स्टेट डायग्राम पढ़ा था, प्रोसेस जो है रेडी क्यू से रनिंग स्टेट में जाते हैं सबसे पहले। ओके, रनिंग स्टेट मतलब सीपीयू, सीपीयू उसको एग्जीक्यूट करता है। कैसे एग्जीक्यूट करता है? क्राइटेरिया क्या है? टाइम क्वांटम, मतलब अकॉर्डिंग टू टाइम क्वांटम, जो हमारे पास टाइम क्वांटम है, तो इस क्वेश्चन में हमारे पास टाइम क्वांटम कितना है? टू यूनिट्स। ओके, तो टू यूनिट्स तक ही जो भी प्रोसेस हमारे पास रेडी क्यू में आएंगे, जब उसको सीपीयू मिलेगा तो सीपीयू जो है हर एक प्रोसेस को दो यूनिट तक एग्जीक्यूट करेगा, फिर वापस से वो प्रोसेस जो है रनिंग स्टेट में वापस चलाएगा। लेकिन अगर इस बीच अगर प्रोसेस कंप्लीट हो गया तो प्रोसेस क्या होगा, इसके बाद का जो हमारा स्टेट था टर्मिनेट स्टेट, उस पर प्रोसेस चला जाएगा और प्रोसेस जो है टर्मिनेट हो जाएगा। ओके, सो हम लोग स्टार्ट करते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग को गैंट चार्ट बनाना पड़ेगा। सो गाइज, आप लोग एक चीज़ याद रखिए कि round Robin Algorithm में जो है हम लोग को सिर्फ गैंट चार्ट नहीं बल्कि हम लोग को एक रेडी क्यू को भी मेंटेन करना होता है। देखते हैं हम लोग यहाँ पे। ओके, तो आप लोग को इस तरीके से रेडी क्यू और रनिंग क्यू यानी कि गैंट चार्ट दोनों को ड्रॉ करना है। हम लोग को रनिंग क्यू को, रेडी क्यू को क्यों मेंटेन करना है ये हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, रेडी क्यू यानी कि हम लोग को जो भी प्रोसेस रेडी क्यू में हमारे पास आते हैं, जो भी प्रोसेस उसमें हम लोग को यहाँ पे लिखना है, और जो प्रोसेस हम लोग का जो है रनिंग स्टेट में यानी कि जिसको सीपीयू एग्जीक्यूट कर रहा है उसको हम लोग को यहाँ पे मेंटेन करना होगा। ओके, तो सबसे पहले तो पी वन जो है वो आया है ज़ीरो टाइम पे, तो ज़ीरो टाइम पे एक ही प्रोसेस आया है पी वन, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सीपीयू दे देंगे क्योंकि वो बस ज़ीरो ही टाइम पे आया है। गाइस एक बात यहाँ पे याद रखिए, सिर्फ round Robin Algorithm ही नहीं, किसी भी algorithm में अगर हमारे पास प्रोसेस जो है रेडी क्यू में एक ही प्रोसेस प्रेजेंट है, जैसे कि यहाँ पे ज़ीरो टाइम पे कोई प्रोसेस प्रेजेंट नहीं है, बस एक ही प्रोसेस जो है पी वन वो प्रेजेंट है, तो ऐसे केसेस में हम लोग को क्राइटेरिया को देखना नहीं है कि क्राइटेरिया क्या है, टाइम क्वांटम है, बर्स्ट टाइम है या फिर जो भी है, क्राइटेरिया को हम लोग नहीं देखेंगे क्योंकि अगर एक ही प्रेजेंट है रेडी क्यू में तो हम लोग उसी को सीपीयू दे देंगे। हम लोग क्राइटेरिया के चक्कर में रहेंगे तो सीपीयू क्या रहेगा, वो तो आइडल रह जाएगा ना। तो एक प्रोसेस अगर ज़ीरो टाइम पे है तो उसको हम लोग सीपीयू दे दिए। अब इसको हम लोग को कितने टाइम तक चलाना है, इस प्रोसेस को हम लोग टू यूनिट ऑफ टाइम तक चलाना है। तो ज़ीरो से लेकर के टू यूनिट तक ही हम लोग इस प्रोसेस को चलाएंगे। तो टू यूनिट तक चल गया, अभी कितना बचा है, पाँच था इसका बर्स्ट टाइम, दो यूनिट तक चल गया तो कितना बचा, तीन। तो हम लोग यहाँ पे जो है इसको लिख देंगे तीन, इसको कट करके थ्री लिख दिए। ओके, अब टू यूनिट ऑफ टाइम पे कौन कौन सा प्रोसेस जो है हमारे पास अराइव हुआ, टू यूनिट ऑफ टाइम पे पी टू और पी थ्री अराइव हो गया। वन यूनिट पे पी टू आया था, टू यूनिट पे पी थ्री आया। तो हम लोग रेडी क्यू में, यानी कि रेडी क्यू में कौन सा प्रोसेस, पहले पी वन आया, फिर पी टू, फिर पी थ्री। तो पी टू पी थ्री तीनों लिख दिए इस तरीके से। लेकिन पी वन भी जो है, पी वन तो कंप्लीट हो गया, इसको काट देते हैं। पी वन कंप्लीट अभी पूरा नहीं हुआ है, अभी भी वो तीन यूनिट जो है एग्जीक्यूट करना बाकी है। तो जैसे मैंने अभी बोला रेडी क्यू से रनिंग स्टेट में जाएगा और अगर वो बचा हुआ रहेगा तो फिर वापस से रेडी क्यू में चला जाएगा। तो यही जो प्रोसेस है पी वन, ये वापस से क्या होगा, रेडी क्यू में चला जाएगा। तो ये यहाँ पे काम होता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप लोगों को ये नहीं करना है कि पी वन कंप्लीट हुआ टू यूनिट ऑफ टाइम पे, अभी टू यूनिट ऑफ टाइम है तो अभी ये बचा हुआ है तो हम लोग फिर से जो है पी वन को यहीं पे लिख दिए और पी टू और पी पी थ्री को जो है उसके बाद लिख दिए। वो चीज़ बस यहाँ पे नहीं करना है, क्योंकि अगर वो चीज़ यहाँ पे करेंगे तो Context switching होगी ही नहीं। जब हमारा प्रोसेस पी वन जो है वो टू यूनिट तक कंप्लीट हुआ तो उस केस में जब हमने प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक को पढ़ा था उसमें देखा था कि इसकी जो इन्फॉर्मेशन है कि वो कब तक, कहाँ से स्टार्ट हुआ, कब कंप्लीट हुआ, उसकी प्रोसेस आईडी क्या है, ये सब क्या होता है प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक में सेव हो जाता है। तो ये जो है Context switching है, यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट स्विच हो रहा है, यहाँ पे पी वन कंप्लीट हुआ टू यूनिट और उसके बाद वापस से रेडी क्यू में जा रहा है, तो इसकी इंफॉर्मेशन प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक में सेव होगी। तब तक हमारे पास पी टू और पी थ्री जो है वो रेडी क्यू में एंटर कर जाएगा वो, उसके बाद पी वन जो है लास्ट में जाकर के लाइन लगाएगा। इसी तरीके से काम करना है। कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं, पी वन को जो है यहाँ फिर से लिख देंगे और पी टू पी थ्री को बाद में। यहाँ पे अगर आप लोगों ने रेडी क्यू को मेंटेन कर लिया तो round Robin Algorithm में गैंट चार्ट बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। ओके, सिर्फ आप लोगों को ध्यान देना है रेडी क्यू को। ओके, अब यहाँ पे हो गया टू यूनिट ऑफ टाइम पे। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्या है, पी टू, जो नेक्स्ट है उसको हम लोग क्या करेंगे, सी पी यू दे देंगे। पी टू को हमने सी पी यू दिया, इसको भी हम लोग कितना यूनिट तक चलाना है, टू यूनिट, तो फोर तक चलेगा, टू से टू फोर यूनिट। अब पी टू का बर्स्ट टाइम था थ्री, टू तक चला, इसका मतलब अभी ये वन बचा हुआ है। अब ये वन क्या है, बचा हुआ है, इसका मतलब वापस से ये जाके रेडी क्यू में एंटर करेगा, लेकिन उससे पहले देखना है कि फोर यूनिट तक कौन कौन सा प्रेजेंट हो गया हमारा रेडी क्यू में, सबसे पहले वो देखेंगे। तो फोर यूनिट ऑफ टाइम तक जो सारा प्रोसेस यानी कि पी फोर और पी फाइव भी जो है आ गया है, तो P four then P five, okay, फिर पी टू जाएगा पीछे लग जाएगा क्योंकि अभी भी ये वन यूनिट बचा हुआ है, इसीलिए वापस से वो क्या हुआ, रेडी क्यू में चला गया। पी टू को यहाँ से कट कर देंगे। नेक्स्ट है पी थ्री, पी थ्री को हमने सीपीयू दिया, पी थ्री चलेगा सिर्फ वन, इसको सिर्फ वन ही यूनिट है तो वन के लिए हम लोग चला देंगे फोर टू फाइव। हमारे पास टाइम क्वांटम जो है टू यूनिट है, लेकिन जब ये बोल रहा है कि इसको सिर्फ एक घंटा ही चाहिए टाइम, एक घंटा ही चाहिए एग्जीक्यूट होने में, तो हम लोग इसको दो घंटा क्यों देंगे फालतू में, एक घंटा बाद हम लोग को सीपीयू को आइडल रखना है तो नहीं, तो फोर टू फाइव चला देंगे, ये कंप्लीट हो जाएगा। सो पी थ्री भी कंप्लीट हुआ। पी थ्री क्या हुआ, रेडी क्यू से रनिंग स्टेट में गया और फिर वो टर्मिनेट हो गया, वापस से ये रेडी क्यू में नहीं जाएगा क्योंकि ये एक घंटा तक चला और फिर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है फिर पी वन। पी वन को हमने चलाया फाइव से सेवन तक चलाएंगे क्योंकि ये तीन इसका जो है बर्स्ट टाइम है, तो फाइव से सेवन दो यूनिट चला दिया तो three minus one, three minus two one बच गया हमारे पास। अब वन बच गया तो हम लोग को वापस से पी वन को जो है रेडी क्यू में लिखना होगा। सेवन यूनिट तक का तो सारा हम लोग का फोर पे ही सारा आ गया है, तो अब हम लोग को देखने का ज़रूरत नहीं कि कौन सा प्रोसेस जो है अराइव हो रहा है, सारा प्रोसेस अराइव हो चुका है। तो पी वन क्या होगा, फिर से वापस जाके यहाँ पे लग जाएगा, ये वाला पी वन यहाँ पर से कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है हमारे पास P four process. P four process को हम लोग यहाँ पे फिर लिखेंगे, इसको हम लोग चला सकते हैं, इसका टू यूनिट है execution time, so two unit तक हम लोग इसको पूरा चला देंगे। इसको यहाँ से कट करते हैं, सेवन टू नाइन ये प्रोसेस चलेगा और ये पूरा एग्जीक्यूट हो गया है क्योंकि ये टू यूनिट ही था, सेवन से नाइन चला, एग्जीक्यूट हो गया, टर्मिनेट होगा। नेक्स्ट है पी फाइव। पी फाइव को हम लोग यहाँ से निकालें, यहाँ पे डालें। पी फाइव की जो है बर्स्ट टाइम है वो है थ्री यूनिट, इसको टू तक चलाना है, इसका मतलब ये वन बचा हुआ रहेगा। नाइन टू हम लोग इलेवन चलाएंगे, वन यूनिट बचा हुआ रहेगा, तो फिर से पी फाइव को जो हम लोग रेडी क्यू में डाल देंगे। उसके बाद है पी टू, फिर पी टू हम लोग लेंगे। पी टू को हम लोग कब तक चला सकते हैं, टू यूनिट तक चलाना है, लेकिन इसकी बर्स्ट टाइम देखिए वन है। अब ये अब ये बोल रहा है कि सिर्फ मुझे एक घंटा लगेगा कंप्लीट होने में, ओके, तो इसको हम लोग एक घंटा दे देंगे। ना इलेवन टू ट्वेल्व हम लोग इसको चला दिए, फिर ये कंप्लीट हो जाएगा और टर्मिनेट होगा। नेक्स्ट है पी टू तो हो गया हमारा, P one P one P one को हम लोग को भी पी वन भी बोल रहा है एक घंटा तक चलाओ हम कंप्लीट हो जाएंगे, तो इसको भी एक घंटा तक चलाए, ज़ीरो कर दिए, ट्वेल्व टू थर्टीन चला दिए इसको। और उसके बाद लास्ट है पी वन हो गया, लास्ट है पी फाइव। पी फाइव को हम लोग थर्टीन टू फोर्टीन चलाएंगे पी फाइव को, क्योंकि ये पी फाइव भी जो है वन यूनिट बचा हुआ था, हो गया। सो थर्टीन टू फोर्टीन जो है पी फाइव चला। सब सिर्फ एक चीज़ आप लोग को ये ध्यान में रखना है गैंट चार्ट और ये रेडी क्यू को मेंटेन करने टाइम के जो प्रोसेस हमारा रेडी क्यू, पहले तो सिर्फ रेडी, सिर्फ और सिर्फ हम लोग को रेडी क्यू को ही मेंटेन करना है, क्योंकि जैसे हम लोग सब इस एक एक करके जो है गैंट चार्ट में जो है डालते जाएंगे प्रोसेसेस को। रेडी क्यू को कैसे मेंटेन करना है, सिर्फ एक रूल, पी वन जो प्रोसेस अराइव होगा उसको डालना है और अगर कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग हो रही है, प्रोसेस जो है रनिंग स्टेट से रेडी क्यू में जा रहा है, तो हम लोग को देखना है कि कोई प्रोसेस पहले अराइव तो नहीं हुआ है। अगर जो प्रोसेस अराइव हो गया है तो पहले उस प्रोसेस को लिखेंगे, बाद में जो हमारा प्रोसेस जो है कॉन्टेक्स्ट स्विच करके रेडी क्यू में जा रहा है बाद में उसको लिखेंगे। बस ये चीज़ को ध्यान में रखना है, आगे आप लोग का जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ओके, सो यहाँ पे हम लोग कंप्लीशन टाइम निकालना है। कंप्लीशन टाइम जो हम लोग पीछे से देखते हैं कौन सा प्रोसेस कब कंप्लीट हुआ, तो पी वन कब कंप्लीट हुआ हमारा, लास्ट लास्ट से देखेंगे P one complete, P one यहाँ पे है, इसकी कंप्लीशन टाइम हो जाएगी थर्टीन, थर्टीन। पी टू जो है लास्ट से देखेंगे, इसकी यहाँ पे है, इसकी कंप्लीशन टाइम ट्वेल्व। पी थ्री के लिए पी थ्री इधर से हम लोग देखेंगे, इसकी कंप्लीशन टाइम फाइव। पी फोर का जो कंप्लीशन टाइम है वो हो जाएगा नाइन एंड पी फाइव जो है यहाँ पे है, इसकी कंप्लीशन टाइम फोर्टीन। ओके, सो इसके बाद हम लोग को निकालना है turn around time. So guys हम लोग जानते हैं कि turn around time equals to होता है completion time minus arrival time. Okay, so completion time है हमारे पास ये, अराइवल टाइम है ये, माइनस करके लिखेंगे thirteen minus zero thirteen, twelve minus one eleven, five minus two three, nine minus three six, fourteen minus four ten. Okay, and इसके बाद है वेटिंग टाइम। तो वेटिंग टाइम को कैलकुलेट करने का हमारे पास फार्मूला है turn around time minus burst time. So turn around time भी हमारे पास हमें मालूम है, बर्स्ट टाइम जो हमारे पास जो पहला वाला था जो हमने कट करके लिखा, यानी कि ये five three one two and three, I hope आप लोग को दिख रहा होगा। ओके, तो ये वाला से माइनस करना है। ये सब तो हमारे पास जो है कॉन्टैक्ट स्विचेस करके हमारे पास जो है वो रिजल्ट थे, हमने अपने इसको सॉल्व करके लिखा है। सो इससे माइनस करेंगे, so thirteen minus five eight, eleven minus three eight, three minus one two, six minus two four, ten minus three seven. हो गया। सो ये हो गया हमारे पास turn around time and waiting time. So तो हमारे पास क्वेश्चन में बोला जा रहा था calculate average waiting time and average turn around time, तो उसको हम लोग फाइंड आउट अब कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग लिख देंगे so eight plus eight plus two plus four plus seven, average निकाल रहे हैं। So divided by total number of process हमारे पास कितने फाइव है, सो फाइव लिखेंगे। एंड एवरेज वेटिंग टाइम जो है हमारे पास वो होगा thirteen plus eleven plus three plus six plus ten divided by total number of process five. So ये होगा twenty nine by five, that means five point eight unit.
एंड इसको कैलकुलेट करेंगे तो आएगा forty three divided by five यानी कि एट पॉइंट सिक्स यूनिट। सो ये निकल गया हमारे पास average waiting time and average turn around time, जो कि हमारे पास क्वेश्चन में हम लोग को बोला था निकालने के लिए। गाइस इस क्वेश्चन में जो है हमारे पास प्रोसेस की ID, arrival time and burst time जो है गिवन था और हम लोग को निकालने बोला था average waiting time and average turn around time. लेकिन अगर क्वेश्चन में हमारे पास एवरेज सॉरी अराइवल टाइम जो है नहीं दिया हुआ रहेगा, क्योंकि round Robin के केस में ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं जिसमें अराइवल टाइम नहीं दिया हुआ रहेगा, जिसमें process ID and burst time जो है गिवन रहेगा। सो उस केस में हम लोग क्या करेंगे ना, अराइवल टाइम को जो है ज़ीरो मान लेंगे। So if arrival time is not given for any problem statement then it is taken as zero for all the process, okay. And अगर दिया हुआ रहेगा तो जिस तरीके से हम लोग अभी सॉल्व किए हैं इस तरीके से सॉल्व करना है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगर हमारा जो क्वेश्चन है उसमें अगर हमारे पास जो टाइम क्वांटम जो है टू यूनिट है, ये अगर इंक्रीज़ रहेगा, अगर ये टाइम क्वांटम अगर ज़्यादा रहेगा तो नंबर ऑफ कॉन्टैक्ट स्विचेस जो है वो कम हो जाएंगे। नंबर ऑफ कॉन्टैक्ट स्विचेस का मतलब क्या हुआ, ये जो है हमारे पास हम लोग को गैंट चार्ट को देखना है, यानी कि रनिंग क्यू को, ये वाला क्यू को हम लोग ध्यान से देखिए, हम ये जो लाइन है पी वन के बाद जो हमने लाइन दिया, फिर पी टू के बाद लाइन दिया, ये हमारे पास कॉन्टैक्ट स्विचेस है। तो कितने नंबर ऑफ कॉन्टैक्ट स्विचेस है, स्विचेस है one two three four five six seven eight. यहाँ पे इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में जो है हमारे पास eight number of contact switches है। ये फर्स्ट वाले को हम लोग काउंट नहीं करना है क्योंकि इससे पहले तो कोई प्रोसेस आया ही नहीं था। पी वन के बाद जो है प्रोसेस पी वन जो है कंप्लीट हुआ, पी टू अराइव हुआ। तो यहाँ पे क्या हुआ ना, इन दोनों में क्या हुआ, कॉन्टेक्स्ट स्विचेस रनिंग स्टेट में पी पी वन चल रहा था, रन हो रहा था, फिर फिर जब दो यूनिट जैसे टाइम हुआ, जैसे ही दो बज गया, सीपीयू क्या किया, पी पी वन को वापस से रेडी क्यू में डाल देगा, फिर बोलेगा अब मुझे दूसरा प्रोसेस दो। तो अकॉर्डिंग टू हम लोग जो रेडी क्यू में जो प्रोसेस था पी टू, उसको हम लोग दे दिया। तो ये पी वन जो है वापस चला गया और पी टू जो है एग्जीक्यूट होना स्टार्ट हो गया सी पी यू से। तो ये क्या हुआ ना, कॉन्टैक्ट स्विचेस हुआ, इसी को हम लोग बोलते हैं कॉन्टैक्ट स्विचेस। तो यहाँ पे पी वन से मैं पी टू में एक contact switches, P two P three के लिए यहाँ पे दूसरा, ये तीसरा, चौथा, पाँचवा, इसी तरीके से एट कॉन्टैक्ट स्विचेस हमने यहाँ पे अभी काउंट किए। ये पहले वाले को हम लोग नहीं काउंट करेंगे, लास्ट वाले को भी नहीं काउंट करेंगे क्योंकि पी फाइव जो है लास्ट है, ये जब कंप्लीट हुआ तो सी पी यू किसी नेक्स्ट प्रोसेस को जो है नहीं लिया, तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट स्विचेस नहीं हुए, तो ये लास्ट वाला और पहला वाला को नहीं लेना है। तो इसलिए यहाँ पे ध्यान, एक और चीज़ जो है, अगर टाइम क्वांटम कम रहेगा, जैसे यहाँ पे टाइम क्वांटम टू यूनिट है, तो नंबर ऑफ कॉन्टैक्ट स्विचेस जो है ज़्यादा रहेगा। अगर लेकिन अगर टाइम क्वांटम बढ़ जाएगा, अगर हम लोग टाइम क्वांटम को ज़्यादा कर देंगे तो नंबर ऑफ कॉन्टैक्ट स्विचेस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। जैसे कि आप आप खुद ही देख लीजिए, मान लीजिए अगर हमने टाइम क्वांटम को वन यूनिट करते हैं, टू यूनिट पे तो हमारे पास ये कॉन्टैक्ट स्विचेस आए one two three four five six seven eight, okay.
एंड अगर हम लोग इसको वन यूनिट करते हैं तो क्या होता है, पी वन को हम लोग लेंगे ज़ीरो से वन तक चलाएंगे, फिर फिर हमारा सी पी यू स्विच करेगा, फिर हम लोग पी टू को लेंगे, फिर उसको भी वन यूनिट तक चलाएंगे, फिर से हमारा सी पी यू स्विच करेगा। तो अगर हम लोग टाइम क्वांटम घटा देते हैं तो कॉन्टैक्ट स्विचेस क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। और इसी तरीके से हम लोग, ओके आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। ओके, नेक्स्ट हमारे पास जो है रिस्पॉन्स टाइम है, जिसको हम लोग कैलकुलेट करना है। रिस्पॉन्स टाइम को कैलकुलेट करने का जो फॉर्मूला है वो है response time equals to C P U first time minus arrival time. मतलब प्रोसेस को जब पहली बार सी पी यू मिला वो वाला टाइम, उसमें से हम लोग अराइवल टाइम को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा रिस्पॉन्स टाइम। तो पी वन के लिए देखेंगे, पी वन को सी पी यू फर्स्ट टाइम पे कब मिला है, पी वन इधर से देखेंगे हम लोग, जब कंप्लीशन टाइम देखते हैं तो पीछे से देखते हैं, लेकिन रिस्पॉन्स टाइम में हम लोग इधर से देखेंगे। तो पी वन को सी पी यू फर्स्ट टाइम पे मिला है ज़ीरो टाइम पे, so zero minus arrival time zero यानी कि ज़ीरो। पी टू को फर्स्ट टाइम पे सी पी यू कब मिला, टू, तो टू माइनस वन यानी कि वन। पी थ्री के लिए यहाँ पे पी थ्री है, इसकी जो है यहाँ पे फोर, C P U four time पे मिला first time, four minus two यानी कि two. P four, P four यहाँ पे है, इसको सी पी यू मिला है सेवन पे first time, seven, seven minus three यानी कि फोर। एंड पी फाइव कहाँ पर है, यहाँ पे nine, nine minus four five. So ये हो जाएगा हमारे पास प्रोसेस की response time. So I hope guys आप लोग को ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप लोग मुझसे पूछ लेना, क्योंकि ये जो round Robin Algorithm का जो टॉपिक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम्स में। सो लास्ट रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए। Thank you so much guys for watching this video.